तो इस वीडियो में दो इम्पॉर्टेंट अपडेट शेयर कर रहे हैं। पहला तो हमारा जो अपडेट है वो है इनकम TAX की वेबसाइट को लेकर के अपडेट शेयर किया गया है इनकम TAX इंडिया के ट्विटर अकाउंट पर। It has been noticed that the taxpayer are facing issuing issue in accessing department e-filing portal as informed by Infosys. They have observed some irregular traffic on the portal for which proactive measures are being taken and some user may be inconvenienced, which is regretted. तो यहाँ पे इन्होंने बताया कि इनकम TAX पोर्टल पर दिक्कत आ रही है टैक्स पेयर्स को, उसे जो है मेजर्स लिए जा रहे हैं उसे ठीक करने के। तो कुछ इरेगुलर ट्रैफिक रिपोर्ट हुई है पोर्टल पर, जिसको कि जल्दी ही फिक्स कर दिया जाएगा। चलिए अब बात करते हैं अपनी पेनल्टी की। तो पैन एंड आधार लिंकिंग की जो पेनल्टी है वो एक जुलाई से वन थाउजेंड रुपीज़ हो चुकी है। जी हाँ, तीस जून तक ये जो पेनल्टी है ये फाइव हंड्रेड रुपीज़ थी और अब एक जुलाई से ये वन थाउजेंड रुपीज़ हो चुकी है। अगर आपने पैन एंड आधार को अभी तक लिंक नहीं किया है तो अब आपको वन थाउजेंड रुपीज़ पे करने हैं। कैसे आप पे कर सकते हैं? आपको यहाँ पे चालान यूज़ करना है, चालान number I T N S two eight zero, और आप अपने पैन एंड आधार को लिंक कर सकते हैं। ये जो पैन एंड आधार लिंकिंग की डेडलाइन है इसे इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस तक ऑलरेडी एक्सटेंड किया जा चुका है। अभी आप लेट फ़ीस के साथ, पेनल्टी के साथ पैन एंड आधार को लिंक कर सकते हैं इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस तक। उसके बाद आपका जो पैन है वो इनऑपरेटिव हो जाएगा। तो अभी तक अगर आपने लिंक नहीं किया है तो कर लीजिए। पैन एंड आधार लिंकिंग आपके लिए बहुत यूज़फुल रहती है, आप वेरीफाई कर पाएंगे जल्दी से अपने रिटर्न को। तो चलिए, ये दो अपडेट थे इनकम TAX के।